वापिनी नर्सिंग कॉलेज काहतें मुंबई ना नेशनल बॉर्ण्स सेंटर ना मेडिकल डिरेक्टर अने ब्लास्टिक सेर्शन द्वारा नर्सिंग नो अप्यास करता वध्याथियोंने बॉर्ण्स केस ने सारवार अने स्कीन बैंक अंगे विस्तर जानकारी अने समाज मां जावरोते लाववा बेदियर से वर्क्षोपनों आयुशन करवा मावी होतु। देश मां अने विश्वा मां कोई पडव्यती दाजी जाए तेरे घटना दिमने माटे अरसा यह पीडा दाया खोई शे। अवाक इसमा दर्दीनों जिव गई रिते वची शके प्रथम प्रयार्थमिक सारवार गई रिते आफी बर्न पैशन से काजिक गई रिते लेवी ते अंगे हजुपन उप्यों की जानकारी नों मेडिकल क्षित्रे अभाव छे। चिरे पूर्ण करी नर्सिंग स्राफ मां बर्न के संगे सारी स्किल्ड डैवलिप थाए ते माटे वापी मां आवे शांद्रा बेंट शोफ रुफिल कॉलिज अफ नर्सिंग खाते अभ्यास करता नर्सिंग में ध्यार्थि होए ने मुंबई ना नैशनल बर्न साइंटर ना मेडिकल डाइरेक्टर और प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर सुनिल केश्वानी ये पैनल डिसकेशन अने वर्क्शोप ना माध्यम थी बर्न केसमा था थी ट्रेटमेंट अने स्केन बैंक अंगे नी सचा कर रहता कि अव्यार। तो ह्म एक लोपूली तरीजी को SHço के अवड़नों भीड भीड़ने में ल στοमुेंट और रह THE लोग को जाesisन, त mixing वेएने को दित्वंत邊 करना Mt 10' सिंज़गे भीड़निता, जाकिष्टाव ले poses नवय बंचे They will see the presentations of doctors and other nurses who have taken care of burns' patients and know what it is like and how difficult it is. It's probably one of the most difficult accidents that you can have as far as recovery is concerned because the skin is the largest organ in the business. in the body but it's very very necessary and very very important and if it gets injured or damaged in any way it the ramifications are very serious so the treatment of burns patients sometimes takes many months and sometimes the patients never recover fully they have disabilities for life so it's a very traumatic situation and puts a lot of pressure on nurses and so it's good when they come and they interact with students and prepare the students for what they are going to face if they treat burn patients and one way or another they probably will treat even if they don't go to a specialized burns hospital like the NBC at Airely in all hospitals you get burn patients who need first aid immediate treatment so yes it's something which is really very important and for the nurses dr. Keswani has decided to have my doctor Sunil Keswani I'm a plastic surgeon who or national burn center which is in Mumbai who is medical director especially today you have come here in Wapi and you have two days here work show you have been taken from the hospital which has been taken from the hospital which is the whole of the oxygen and which is the student who has been taken from the hospital knowledge of the hospital? उनका बराबर कहीं पे भी इंडिया में केर नहीं हो पाता क्योंकि जो पहले तो बंस इनिट उतने है नहीं जहां पर उनका केर हो सके दूसरी skin banks उतनी है नहीं तो हमने सोचा कि बंस का जो knowledge है nurses में उनको improve करना चाहिए और उनको improve करने का एक ही तरीक है, बड़े-बड़े conference ने, छोटे-छोटे workshops करके, ताकि one-to-one उनको explain कर सके, nursing skill stations बना सके, और उनकी knowledge और जानकारी improve कर सके, एक बार nurse का knowledge इंप्रूव हो जाएगा, burns management के बारे में, पेशिन को ज्यादा care मिलेगा, और पेशिन की जाने बच जा मैंने बोला, बड़े-बड़े cities में तो conferences होते हैं, workshop होते हैं, और वापी जैसे जगा में नहीं होते होंगे, तो यहाँ हारिया hospital है, Sander Rofill College of Nursing है, जो यहाँ पे बेवरी receptive के, वो चाहते थे कैसा workshop हो, तो हमको खुशी है कि यह दो दिन का workshop, एक दिन हो गया, दूसरा दिन भ लो पकाफी इंपूब हो जाएगा, तो हमारे इंडिया में किस तो रखा है, उनकी facilities क्या है, और फूरा, इतने टाइप पे यह होते हैं, बड़े बसिकली पांच टाइप के होते हैं, एक जो बंस जो आग लगने की उज़एश से होते हैं, दूसरा जो गरम लिकुड्स के ह तो इसे गरम पानी, गरम दूद, गरम डाल गिरने से बॉड़ी के ओपर, स्पेशली बच्चों के ओपर जो गिरते हैं। तीसरा होता है, केमिकल बंस होता है, जो एसिड और अलकली से होता है, चौथा होता है, जो एलेक्टिकल बंस होता है, जलने के बाद इमिजेटली पानी डालना चाहिए जब तक जलन कमना हो पोर वाटर उन बर्न सिंसेशन सबसाइड दूसरा मैं को सिखाना चाहते है कि स्किन बैंक नाम की चीज भी है तो जहां पे लोग मरने के पश्चाथ स्किन डोनेट कर सकते है स्किन फ्रम थाइस, लेक्स और बैक से निकाली जाती है विदिन सिक्स आवर्स और यह स्किन दूसरे बर्न पेशिन की जान बचा सकती है यह बहुत इंपॉर्टन्ट है कि लोगों मालूम होना चाहिए स्किन बैंक नाम की चीज होती है और स्किन मरने के बाद डोनेट किया जा सकता है खास करके अब बंस होता है तो प्लास्टिक साजरी उसके लिए कितनी कारगत है